नमस्कार, सुआगेत है आप सभी का हमारे खास से कारिक्राम में उत्राखन में चुनाब है तुसे पहले कॉंग्रेस और बीजेपी अपने अपने कार्ड का इस्तेमाल कर रही है कॉंग्रेस अब emotional कार्ड फेकने की कोशिश में है बकाईदा हरिश रावत की तरफ से कहा जा रहा है कि 5 साल की बीजेपी सरकार के दर्मियान उत्राखंडियत जो चीज होती है संस्क्रीती जो होती है उत्राखंड की जो सभ्यता होती है उसका बीजेपी ने नाश कर दिया है और बकाईदा उत्राखंडियत को लेकर उन्होंने बकाइदा एक अलग तरह का राग छेड़ा है चुनावी राग छेड़ा है और इसलिए कहा जा रहा है कि हरिश रावत दरसल इस चुनावी रणनिती के तहत उत्राखंड को उत्राखंड की जजबातों पर हाथ रखने की कोशिश किया बीजेपी कहा रही है कि जब जब उत्राखंड का इन्होंने दमन किया उत्राखंड की विकास में किसी तरह का कोई योगदान कॉंग्रिस पार्टी का नहीं है बीजेपी ने पलटवार करती हुए बाते कहीं इस पर चर्चा करेंगे कही सवाल जवाब पूछेंगे लेकिन पहले एक रिपोर्ट चुनाब से पहले चुनावी डफली के शोड़ बीजेपी सरकार को कॉंग्रिस बता रही फेग कॉंग्रिस सरकार को फिसड़ी बता रही बीजेपी उत्राखंड में चुनावी सरगर्मी तेज है एक दुसरे पर वार पलट वार से सियासत गर्म है पुर्वसीम हरिश रावत ने बीजेपी सरकार को पांच साल में फेल बताया हरिश रावत ने कहा कि पिछले पाँच साल की बीजेपी सरकार में उत्राखंडियत और उत्राखंड की जनता का अपमान हुआ है कई मुद्धों पर हरिश रावत धामी सरकार को घेरते नजर आ रहे हैं कि उत्राखंड और उत्राखंडियत की बेख्षा की है उत्राखंड के आम व्यक्ति के हितूं पर चोड़ की है और उत्राखंड के बड़े सवालों की अंदेखी की है उसको लोगों तक ले करके जाओ वहीं हरिश रावत के बयान के बाद बीजेपी ने पलटवार किया और आरोप लगाया कि प्रदेश की विकास में कॉंग्रेश सरकार का कोई योगदान नहीं रहा है चुनाप से पहले हरिश रावत पर जनता को गुमराह करने का भी आरोप बीजेपी की तरफ से लगाये गया कॉंग्रेश नेता शीरहरी शरावत का ये कहना कि कॉंग्रेश उत्रा खंडियत के नाम पर चुनाव लड़ेगी अपने आप में एक बहुत बड़ा मजाग है हमारा उनसे पूस्ता है कि क्या मा गंगा को नदी के स्थान पर नहर घोशित करना उत्रा खंडियत है दूसरी जब सैना सर्जिकल श्ट्राइक करती है और कॉंग्रेश उसका प्रमान मंगती है तो ये सैन्न भूमी का जो अपमान इस प्रकार से उनके द्वारा किया गया है क्या ये उत्रा खंडियत है कॉंग्रिस ने विधानसवा चुनाप से पहले उत्राखन के नारेप उठाकर एक बार फिर बीजेपी के सामने बड़ी चुनाती पेश कर दी है ऐसे में अब देखना ये होगा कि बीजेपी कैसे इन मुद्दों का तोड निकाल पाती है देहरादून से अभैक केंतूरा की रिपोर्ट तो चुनाप से पहले वार पलट वार हो रहा है और इमोशनल कार्ड बाखाइदा कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से फेके जा रहे हैं उत्रा खंडियत और उत्रा खंड के जज़वात को उकसाने की कोशिश कौंगेस पार्टी की उपर इस तरह क्या रोप लग रहे हैं विजेपी लगा रही है तीन मेमान इस वक्त हमारे साथ है विनोध सुयाल जी इस वक्त है प्रदेश प्रवक्ता बीजेपी के विनोध जी बहुत बहुत आपका स्वागत है सूरत सिंग नेगी कॉंगेस के नेता इस वक्त हमारे साथ है सूरत जी आपका स्वागत है सबसे पहले मैं चलता हूँ BJP के प्रदेश प्रवक्ताविनोध जी यहए कलकतर की परिभाशा देने की कोशिश हो रही है ऐसा लग रहा है कि Congress Party के तमाम नेता ही उत्राखंडियत को जानते हैं बीजेपी आम आद्वी पार्टी को उत्राखंडियत पता ही नहीं है थोड़ा से मैं जानना चाहता हूं सरे उत्राखंडियत जजबात उत्राखंड के जजबात संस्कृती सब्वेता क्या बात आजकल हो रही है कॉंग्रेस की तरफ से आप लोग आप लोगों को क्यों घेर रहे हैं उत्रा खंडियत पर विनोज जी तक लगता है आवाज मेरी नहीं जा रही है विजो जी सुन पार है आप सा जलिए में विनोज झी से थोड़ी दो के बाद में सुरद जी आप इस अवाज आद हbye सुरत नेगी जी सुरत में पास मेरी आवाज निया जारी है कि कि अम आदनी पार्टी के प्रवक्पता रविंदर आनन जी आप सुन पार है चुनाब प्रचार चल रहा है जितने के दावे भी कर रहे हैं थर्ड ऑप्शन एक तीसरा विकल्प देने के दावे कि जा रहे हैं प्रचार भी अच्छा चल रहा है आप लोग का लेकिन मुझे थोड़ा सा बताईए कि अचानक के कॉंग्रेस की तरफ से उत्रा खंडियत संस आभी जो है एक अलग अलग पार्टियों कि कैसे बदलेगी तो कैसे बदले देट कैसे आप लोग शो कर पाएंगे कि आप लोग उत्रा खंड और उत्रा खंडियत आपके अंदर भी है देखिए गोरिशेंगर जी सबसे पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि कॉंग्रेस के अगर हम बात करें और बीजेपी के अगर हम बात करें तो कॉंग्रेस और बीजेपी ने पिछले 21 सालों में जनता के सरोकारों को छोड़कर खेतरवाद को जातवाद को मुद्दा बनाया है उत्राखंड में तो अरिश्टावच जी का जो बयान है उत्राखंडियत की जो बात करते हैं उत्राखंडियत को भी कहीं बार बाट चुके हैं कुभाउवाद और घर्वालवाद में और उसके बाद पहारवाद, मैदानवाद तो हमारे सबाना है देखे, आम आदमी पार्टी की एक ही स्टेटर जी है काम की राजनिती करने की कि काम की राजनीती होनी चाहिए वनिस्पत इसके कि आप खेत्रवाद को बढ़ावा दें और खेत्रवाद को आपसमें बाटें इस प्रकार से भी अरीश रावजी का जो ब्यान आया है उससे एक चिस्तों साफ है कि अरीश रावजी और कॉंग्रेश लोगों की भावना से ख लोगों की भावना के साथ खेलने का मौका कौंग्रेस पार्टी को क्यों मिल रहा है और लोगों की भावना क्या चुनाब की बहावना की साथ और और क्या आमादी पार्टी को कॉंग्रिस की इस जजबाती एमोशनल कार्ड से किसी तरह कोई फर्क नहीं पड़ रहा है? लोगों के काम आना, लोगों के काम करना, समाज के लियान की काम करना, ना कि जातिवाद में फेतर वाथ में बढ़ना, तो ये जो उनके बयान आ रहे हैं, ये उस वक्त तक रहेंगे जब तक की वो बीजी नहीं हो जाते। उनके पास सिलाल कोई ऐसा कारण है नहीं पंजाब से उन्हें शुक्ति दे दी गई है राज़्टे काले कारण यह उनकी कुंथा है जो कुंथा उनकी उत्रा खंडेत करी सुट्रा खंडेत पर बात करते हैं और वह बीजी हो जाएं और अपने आपको वियस्त कर दे तो थोड करते दो दिर के बाद आताओं بी जेपी के प्रदेश प्रबक्ता विनोज भी जुड़ जुडश वागत आपका सुरत सिंग्ह नेगी इस वक थ्मारे साथ डूड़ गये हैंं कॉंग्रेस के नेता सुरत जी के आपका स्वागत है पिसले 6,4 साल के दर्म्यान उत्राखंडियत को नष्ट करने का काम किये तो किस तरह की उत्राखंडियत की बात कर रहे हैं सर आप लोग सुरण जी बताईए जरा गवार्ती जन्ता पार्टी और जो अभी मैं दूसरे जन्ता परवक्ता जी को सुन रहा था बाति जनता पार्टी वाले तो बोले ही नहीं अभी तो मैं दूसरी प्रवक्ता जी आम आधी पार्टी के प्रवक्ता रविंदर आनन जी बोल रहे थे बोलिये सरवा तो मैं थोड़ा बहुत सुन पाया उनको आप लोग लेट जुड़े अक्चुली वो भी मतलब पतानी क्य बात करते हैं जब हम भारत और भारती था की वात करते हैं तो उसमें दूसरे दलों सवाल उठाए ना दरसल उनको दिक्कत यह कि उत्रा खंडियत की बात कीया कोई दिक्कत नहीं है लेकिन आप लोग नो की बात करने लक्टे मायुत की बात करनेयें लगतेों पहाड़ों की बात करनेये अपकर पूरे उत्राखंड को अलगलग हिसों में बाटने का भी आप लोगों नहीं किया तो फिर उत्राखंडीयत केहने का म AH कंग्लिस पार्टी के पास कहां से आ गया एक राज बना ए interessi अपनी तो जो सब मुझे पता है सर पूरा भूगोल मुझे पता है उत्रा खंडियत संस्क्रीती बड़े-बड़े पोस्टर लटका कि क्या दिखाना चाह रहे हैं मुझे यह बताई चुनाब है इसलिए ऐसा कर रहा है क्या ने देखे हरी स्रावल जी जब पूर्व में मुख्यमंत्री थे तो उन्होंने उत्रा खंड की जो पहँचान है जो हमारे लोकल उत्पाद है जो हमारी संस्क्रीती है उसको आगे बढ़ाने का काम किया और तब मंड प्रदेश की जब सरकार रही उसी ने उत्रा खंडियत पर ध्यान द्या बाकि बीजेपी की सरकार नहीं नहीं अगलता हो प्रदेश प्रवक्टा ऑपन्छे attorneys की सरकार जो धामी जो आप लोग की बीजेपी की सरकार रही उत्रा खंडियत आप लोग ने खत्म कर दिया संस्कृति यहां की खत्म कर रहे हैं विकास के मॉडल को खत्म कर दिया आपने जो भी उत्रा खंडियत को एक तरह से प्रिजर्व किया गया था उत्रा खंड में वो हरी श्रावत के नित्रित में ही किया गया था कॉंग्रिस पार्टी के नित्रित में किया गया था आपकी सरकार को फेल बता दी कॉंग्रिस पार्टी ने दस प्रस्ता हुत्राखंद राज्य के अंदर राज किया, अरीष राव जी ने उत्राखंड के मुख्य मंत्री रहे भारत्य जंता पार्टी वो राजितिक दल है, जिसने अपने मैनेफेस्टों में उत्राखंद राज्य बनाने की बात कही और जिनोंने उत्रा खंड डाज़ा पनाया चाए उत्तर परदेश की विधान सबाओ चाए भारत की संसदूर हमारे प्रदानमंतित अत्कालिन और हमारे बहुत ही जो कि अटलवियारी बाजचपे जी ने उत्रा खंड डाज़ा यहां की जन्वावनों यहां के मानसंवान के पार्टी के देता उस समय उत्राखंड के सब बिरोध कर रहे थे आज जब क्युनाव सर पर आ गया तरहे चार वरस तक आराम से सोते रहे आप इनको उत्राखंड पर याद आने लग ती अब पता नहीं क्या-क्या इन्हें याद आने लग गया अब कभी गड़वाल की बात कर आते हैं और इससे समाझ को पांट पांट कर इसे की बासे कटतेैं रहेंगे मुझे लगता हैं कि बारतिया जंटाफियने उत्राखंड राज्य बनाया है ज्या संगलष किया उसकी प्रणिफिरी बतरा चैशन राज्य Ses 1910 और उत्रा कर ने कर दंदिकों अ minder चार को समार आरह करेंगे और शामिल होगा और राज्य में तयार हो चुकिए 253 क्रोड की जो साथ प्रियोजना है तो क्या प्रियोजना है वक्त में जजबाद का बड़ा खेल होता है और उत्रा खंद का भी बड़ा खेल होता है संस्कृती सभीता अलग है उत्रा खंद के लोग इन सब चीजों को बहुती जादा जादा तवज्ज्जों देते हैं तो हरी श्रावत जो कह रहे हैं बीजेपी जिसमें परते एक घर से एक एक मुझे लगता है कि ऐसा कोई घर नहीं होगा जहां से पीड़ी दर पीड़ी सैनिक नहीं होंगे और इतने वर्सों तक उन सैनिकों की अंदेखी करने का काम यहीं हरेश रावत जी केंडर में सरम मंतरी जब उत्राखंड की मुझे मंतरी थे तब यह केवल इन्हें कुछ याद नहीं आ रहा था हमारी सरकार ने सब्सक्राइब नियुक्ति एक उनकी रणनीती है उस रननीती के तहत हो सकता है कि जो कुछ फायदा हो जाए वह आनन्द के पास आता हॉ रविंदर आनन जी देखे अब बारी बारी से बीज्ये पी और कॉंग्रेस वहां पर सरकार बनाती रही है एक साल के उत्राखंड को अभी लेकिन बहुत कुछ जरूवत है ऐसा लगता है कि चाहिए CONGRESS की सरकार नहीं कॉशिश मेंकी तो आम आदमी पार्टी क्या इस गैप को भरने की कोशिश में लगी हुए वहां पर देखिए ऐसा है कि जब से उत्राखंड बना है तब से ही एक तीसरे विकल्प की आउशकता उत्राखंड को थी क्योंकि दोनों मतलब एक बहुत नहीं इंपोर्टेंट बात आपको बोरी शंकर जी बताने जा रहा हुए जल्दी सर एक मिनट का टाइम है आपके पस पिछले चार साल से कॉंग्रेस इस बात का बेरिट कर रही थी कि किसी तरीके से लोग बीचेपी से ओग जाए और हमारे पास ही आएंगे क्योंकि आप्शन नहीं है लेकिन जबते आमाद्भी पार्टी आई है तब से कॉंग्रेस की भी नींद हराम हो गई है कॉंग्रेस को इस समझ में आ चु अनों ही पार्टियों ने जन्ता को लूटने का काम किया हैं हमेशा जाती बात बेज माव में लागता के दूर रहे हैं मुझे लगता है कि आम आप आप जो है अरे भाई शुन लिजे पहले पहले सुनी जे भाई आपके सब्सक्राइब बोला था आप पर आप लगते चाहे कॉंग्रेस पार्टी हो या बीजे पी की ने ता उनलों की तरफ से हमेशा यह कहा जाता रहा है हवा बाजी ज्यादा आप लोग करते हैं आना जमीन पर चीज़ें कम दिख रही है लेकिन ऐसा शो करते हैं जैसे आपकी ही पार्टी जीत रही है तो हवा बाजी हवा बाजी करने में पार्टी लगी हुई है और अभी उत्रा खंड को समझने मे बहुत वक्त लएगा मादवी पार्टी को यह सवाल आपके लिए मैं नहीं पूछ रहा हूं इस तरह के आरोप आपके उपर लग रहे थे विश्वाब दे रहा हूं आपको जल्दी सर 20 सेकंड में जवाब दिजे इसका समय नहीं रहता है कम रहता है समय इसमें आप सिब्लिब्स को इंग्रेत बीजेपी दोनों ही पार्टिया एक दूसरे की बीटीम बताती है आप आप जो है कोलकाता में रस गुल्ला खा रहे हैं तो उसी तरह का टेस्ट जो है ना आपको दिल्ली मिल जाएगा ऐसा नहीं है भाई साब थोड़ा समझे बात को जो है आना दिल्ली में ठीक है आपकी सरकार है सबको धूल चटा लेकिन उत्राखंड में उत्राखंड में स्थितियां अलग है एकदम से एकदम से ऐसा मान करके चलना की मैं ही ज सुराथ सिंग्नेगी जी बताइए सर यह मुझे थोड़ा सहे बताइए आचाना कूत्रा खंडियत की बाद जजबातों की बाद हरी श्रावत जो करने लगे क्या इसे फायदा आप लों को मिल जाएगा क्या चुनाब में क्योंकि चुनाब में इस बार जो है दो तरफा मु है तो आम आदमी की पार्टी की बिस्वस्चनेता ही जंता में नहीं है एक मिनट है साथ नहीं दो हजार सत्र में भी यह लोग आये और इन्होंने चुनाव लेंड़ने से बना कर दिया अधिया अधिया तो आप दिल्ली की अगर बात करेंगे आप तो हम कहेंगे कि जो है द कि लिए जो लोग लड़े थे और तमाम दिल्ंडे में जो है शीनाद की सरकार को जन्हों में वरतकर बताया था बगति सवागो ने वोह फोड़ना पार्टी है विरोजी के पास आ रहा हूँ विरोजी एक मिनट टाइम दिया जा रहा है सर आपको एक मिनट में बताना है सर आपको कि देखिया हम आदी पार्टी से कॉंग्रेस परिशान तो रहती है चाहे दिल्ली की बात हो चाहे उत्राखंड की बात हो सबसे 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 पहला सबसे पहला नुक्सान तो कॉंग्रेस पार्टी को होता है बीजेपी क्या आम आदी पार्टी को किसी तरह से कोई खत्रे खत्रे वाली पार्टी नहीं मानती उत्राखंड में बताईए सर सबसे मानती नहीं था अने बनाए तो आपने गए उनकी तो प्रादियों के नहीं कि राज़ानी घोसिता आपने नहीं कि राज़ानी आप नहीं बनाई बहुत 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 शुक्रिया धन्यवाद इसी के साथ हमारे खास कारिक्रम इतना ही नमस्कार